Jammu-Kashmir में तैनात सशस्त्र सीमा बल एक तरफ सुरक्षा व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त बनाने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहा है, तो वहीं अपनी सामाजिक जिम्मेदारियों का निर्वहन करते हुए कुछ ऐसी गतिविधियों में भी शामिल है जो वास्तव में सराहनीय हैं। इसकी मिसाल है SSB द्वारा आयोजित Bharat Darshan Yatra का आयोजन, जिसमें Kashmir के स्कूलों के 23 छात्रों को भारत के विभिन्न शहरों के भ्रमण पर भेजा जाएगा।
Plus governor of Uttar Pradesh Shrimati Anandiben Patel ji से उनकी मुलाकात, उनके साथ फ़ोटो अपॉर्चुनिटी और उसके बाद जो है इलाके का काफ़ी हिस्टोरिकल प्लेसेस में भ्रमण। तत्पश्चात इनको वहाँ से आगरा के लिए रवाना किया जाएगा। आगरा में ताजमहल, फतेहपुर सीकरी और जो बाकी और भी काफ़ी घूमने वाली चीज़ें हैं उनका भी उनको जो है एक्सपोजर दिया जाएगा। उसके बाद उनको दिल्ली का भ्रमण करवाया जाएगा। दिल्ली में बहुत सारे हिस्टोरिकल प्लेसेस का प्लान किया गया है और साथ ही हमारे डायरेक्टर जनरल जो SSB के हैं श्री अनीश दयाल जी, उनके साथ भी उनका इंटरेक्शन और फ़ोटो अपॉर्चुनिटी रखा गया है। इसके पीछे मकसद केवल सिर्फ इतना ही है कि जो Kashmir के यूथ्स हैं जिन्होंने बहुत ज़्यादा भ्रमण नहीं किया हुआ है, वो इंडिया के या भारत के विभिन्न भागों में जा कर के वहाँ के चाल जो परिवेश है उसको समझ सकें, वहाँ पर किस तरह से लोग रहते हैं, वहाँ की क्या परंपराएं हैं उनके बारे में जानें और जो अच्छी चीज़ें हैं उनको अपने अंदर समाहित करके, समावेश करके और एक अच्छे समाज का विस्तार कर सकें और अच्छे समाज को विकसित कर सकें। यही हमारी एक सोच है जिसके तहत हम काम कर रहे हैं।
ये छात्र दिल्ली, हैदराबाद, आगरा के अलावा कई अन्य स्थानों पर जाएंगे। इस यात्रा का मकसद इन छात्रों को देश के दूसरे हिस्सों के बारे में जानकारी देना है और वहां जारी विकास की गतिविधियों से रूबरू कराना है।
और जिसमें हमारे 17 बच्चे हैं 9th class के एंड 6 बच्चे जो हैं 10th class के जा रहे हैं और इनके साथ हमारे 2 टीचर्स भी इनको बच्चों को एस्कॉर्ट करने के लिए साथ जा रहे हैं। 8 डेज़ का ये टूर है, Lucknow, Agra, Delhi, then Jammu to Srinagar. कम से कम इनको ये पता चलेगा कि यहाँ की लाइफ और बाहर की लाइफ जो है उसमें कितना अंतर है, कितना डिफरेंस है। यहाँ पे कितनी स्लो लाइफ है, वहाँ पे कितनी फास्ट लाइफ है। और जो बच्चे इसमें बहुत सारे बच्चे हैं ये बेसिकली लोअर क्लास फैमिली से बच्चे ताल्लुक़ रखते हैं और इनको एयर जाने का मौका यूं ही नहीं मिलता है, तो सबसे पहले इनको एक डिफरेंट सा एटमॉस्फेयर मिलेगा, डिफरेंट सा एक्सपोजर मिलेगा बाय एयर जाने का, और इसी तरह से ट्रेन का भी इनको एक नया एक्सपोजर मिलेगा। और मुख्तलिफ सिटीज़ जो है लखनऊ की, वो जो लखनऊ की अपनी एक बात है, उसको भी देखने का इनको भरपूर मौका मिलेगा और कम अज़ कम बाहर के लोगों से इनका एक तारुफ हो कि ये कुछ ना कुछ सीख के आ जाएंगे वहाँ पे। और इंशाल्लाह ये हमारा फ्यूचर है, क्योंकि इन्हीं पे हमारा फ्यूचर डिपेंड होता है। जो बच्चे स्कूल के बच्चे हैं, इनके साथ ही हमारा फ्यूचर जो है, हमारी सोसाइटी का, हमारी कौम का, हमारी मईशत का, जो भी पैरामीटर लाइफ का होता है, बच्चों से ही वो जुड़ा हुआ होता है।
इस यात्रा में उन बच्चों को शामिल किया गया है जिन्हें देश के दूसरे हिस्सों में जाने या घूमने का मौका नहीं मिल पाता है। छात्रों ने SSB की इस पहल के लिए उन्हें धन्यवाद दिया।